दोस्तो आस्ती weekly expiry तो weekly expiry के दिन क्या होता है जो भी हमारे out of the money call होता है otm होता है वो हमारा zero हो जाता है जैसे कि आप यहां देख सकते हैं कुछ out of the money options हैं वो यहां zero हो चुके हैं एक call option एक put option तो दोनों ही zero हो चुके हैं वो depend करता है कि market कहां पर close हुआ है कहां closing दी है तो दोस्तो जो weekly expiry का दिन होता है या expired होता है वो जो लोग options में trading करते हैं उन लोग का favorite दिन होता है क्योंकि आज के दिन expiry वाले दिन लोग बहुत ज़्यादा पैसा अज़्याषें करते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि out of the money call zero हो जाना है तो जो ऑप्शन को sale किया है лег और जो option बाइयर होता है option buy जो करता है उन्हें इस बात का benefit होता है कि जो की प्रीमिएम आज तेजी से बढ़़्ते हैं अगर मार्केट में थोड़ी भी मॵमेंट है मhnा कि पाचास पॉइंट या हन्डेड पॉइंट मार्केटगा मूव करता है तो प्रीमिम वह उसी रेशियों में तीजी से मूव करते हैं फोड़े से ही मूवमेंट में वह ज्यादा पैसे को earn कर लेते हैं क्योंकि उनका premium तेजी से बढ़ता है बट उसमें क्या होता है कि जैसे premium तेजी से बढ़ रहा है उसी रेशियो में premium गिरता भी है तो option buyer आज की दिन काफी loss भी करता है तो आज की दिन जितना लोग पैसे को earn करते हैं और बहुत लोग पैसे को खोते भी हैं तो यह बहुत ही बड़ा दिन होता है options writers के लिए and option buyers के लिए जो भी option में trade करते हैं तो आज हम अपना trade देख लेते हैं जो भी हमने trade लेते हैं वह आज की दिन हमारा अज कित्ता लौश हुआ है यहां पर 226 रुपे का तो कुल मिला कि हमारे यहां यहां हुआ है आप यहां देख भी सकते हैं जो हमारे trades हैं आज यह हमने trades यह लिए हैं overall हमारा लॉस में है बट दोस्तों यह जो morning में हमने ट्रेडिंग स्टार्ट करी थी तो इसमें हमें काफी हद तक loss हमारा 3500 तक loss यहां पहुंच चुका था अगर आप देखें तो फ़र्ष्ट आप में अगर इतना loss हो जाए तो दिमाग खराब हो जाता है यह होता है कि फिर हम दिमाग से नहीं दिल से ट्रेडिंग करने लगते हैं और हमारा loss डबल हो जाता है अगर लॉसेस क्या होते हैं कि वो बढ़ते ही जाते हैं अगर वह continue होते जा रहे हैं तो यहाँ हमारी overtrading के व सब्वेज़ से आजे काफी लॉस हुआ एंड क्योंकि जब लॉस होने लगता है तो दिमाग काम नहीं करता तो अन्नेसेसरी जवर्दस्टी ट्रेडिंग करने के चक्कर में यहां कुछ लॉस हुए हैं बट सेकेंड हमें हमने काफी रिकावरी करी है और जो अपने लॉस को था उसको हम मिनियूम करके बाइस्टो पर ले आएं बेसिकली यह हजार तक पहुंच चुका था बट यह फिर बाद में एक लॉस दुबारा से हुआ तो अवरॉल हमारा बाइस्टो तक यहां पहुंच गया बट अगर देखें तो यह यहाँ कोई बड़े लॉस भी नहीं यह ज्यादा सबकौ होते हूप को होते हैं जो भी Kingdom करता है अगर कोई कर रहे है उसे लॉस नहीं हो रहा तो यह कलत है बिलकुल लॉस सबको हो था है बट हमें इस समझना चाहिए कि हमें लॉस क्यूं हो रहा है अगर repeated loss हो रहे हैं, तो इट means हम कुछ गलती कर रहे हैं, या जो हमने setup लिया है, जो हमारा setup है, उसमें हम जो entry कर रहे हैं हम गलत जगे कर रहे हैं, या कुछ भी हो सकता है, तो हमेशा अगर आपको loss हो रहा है, तो सबसे पहले थोड़ा time लीजिए कि यह loss क्यों हो रहे हमेशा समझिए अदरवाइस आपके losses इतने बढ़ जाएंगे और आपकी capital last में zero हो जाएगे और फिर आप market से भार हो जाते हैं तो हमेशा कोशिस कीजिए कि अपने losses को कम से कम रखिए ज्यादा greedy ना बनी क्योंकि market कल भी खुलना है market बंद नहीं होने जादा क्योंकि हम सेम डे ट्रेडिंग करते जाते हैं over trading करते जाते हैं market से लड़ते जाते हैं market से revenge लेते जाते हैं तो उस case में हमारे losses जो है वह big loss में convert हो जाते हैं और फिर हमें last में बहुत दुख होता है तो हमेशा अपने loss को कम रखिए और profit तो होगा अगर आपका setup ठीक है सब ठीक है चीट ठीक है एंट्री ठीक है तो profit automatic आएगा बट आपको जो कंट्रोल करना है अपने loss को कंट्रोल करना है तो दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही था कि अपने loss को कम से कम रखिए अगर losses हो रहे हैं तो आप अपने platform को बंद कर दीजिए या next day trade कीजिए तो आ सब्सक्राइब कर सकते हैं आज की वीडियों को इतना ही धन्यवाद